हेलो गाइज, आज के इस वीडियो में हम लोग फिजिक्स के एक वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक करने वाले हैं, चैप्टर करने वाले हैं। उसका नाम है न्यूक्लियर केमिस्ट्री। ये फिजिक्स में आपको भी काम आएगा और केमिस्ट्री में भी। तो ये चैप्टर आप लोग के लिए वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है और इसकी एक video theory वाली बनी है, पहले आप उसको देख लेंगे तो आप सभी क्वेश्चन सॉल्व कर पाएंगे एकदम आसानी से। इसी वीडियो में उस वीडियो का डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक प्रोवाइड करें कर देंगे और इस वीडियो का उस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक प्रोवाइड करेंगे, तो आप लोग देख लीजिएगा। चलिए हम लोग क्वेश्चन को शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, कह रहा है न्यूक्लियंस आर। तो न्यूक्लियंस प्रोटॉन इलेक्ट्रॉन, तो न्यूक्लियंस में क्या होता है ये हम लोग को देखना है। तो न्यूक्लियंस में जो होता है वो क्या होता है ये हम लोग को देखना है। तो ऑप्शन नंबर सेकंड देख लीजिए, न्यूक्लियंस में प्रोटॉन्स होता है और न्यूट्रॉन्स होता है। अब आपको पता होना चाहिए कि प्रोटॉन्स क्या होते हैं। जैसे मान लीजिए सोडियम क्या होता है, ट्वेंटी थ्री एटॉमिक वेट होता है, एटॉमिक नंबर ग्यारह होता है, तो प्रोटॉन ग्यारह होते हैं इसमें। और न्यूट्रॉन अगर निकालेंगे तो एटॉमिक नंबर में से एटॉमिक नंबर, ये एटॉमिक वेट कितना है, ट्वेंटी थ्री है, ट्वेंटी थ्री में से एटॉमिक एटॉमिक नंबर घटा देंगे, जितना आएगा उतना न्यूट्रॉन हो जाएगा। तो nucleus में न्यूट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन दोनों होते हैं, तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट का क्वेश्चन नंबर सेकंड भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है। ये ड्यूट्रॉन कंटेन, एक ड्यूट्रॉन में क्या होता है, ड्यूट्रॉन में एक न्यूट्रॉन होता है और एक प्रोटॉन होता है। तो ऑप्शन नंबर कौन सा है, बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, एक न्यूट्रॉन और एक प्रोटॉन, तो ऑप्शन नंबर सेकंड करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर, तो student question number twenty six, student हम लोग क्वेश्चन को रैंडम में कर रहे हैं, जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वही कर रहे हैं। तो ट्वेंटी सिक्स देख लीजिए, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन पूछा ही जाता है। तो यहाँ देख लीजिए, नेपच्यूनियम दे रहा है, नाइन्टी थ्री दे रहा है और टू थ्री नाइन दे रहा है। अब प्लूटोनियम दे रहा है, यहाँ पे नाइन्टी फोर कर दिया, यहाँ पे टू थ्री नाइन कर दिया। तो यहाँ तो एटॉमिक एटॉमिक जो मास था उसमें कोई चेंज नहीं किया, एटॉमिक नंबर यहाँ नाइन्टी थ्री था, यहाँ नाइन्टी फोर, एक बढ़ा दिया। अब यहाँ प्लस लगा दिया और यहाँ पे क्या बनेगा ये कहना है। तो ये देख लीजिए, पहले पहले तो प्रोटॉन दे रहा है, यहाँ पे प्रोटॉन दे रहा है, यहाँ पर इलेक्ट्रॉन दे रहा है और यहाँ पे पॉजिट्रॉन दे रहा है, यहाँ पर न्यूट्रॉन दे रहा है। तो ये तो कौन सा ऑप्शन सही होगा, इसमें ऑप्शन नंबर कौन सा सही होगा। अब यहाँ चौरानवे नाइन्टी फोर आया तो एक घटा देंगे तो तिरानवे हो जाएगा। तो इलेक्ट्रॉन को हम लोग कैसे शो करते हैं, देख लीजिए, इलेक्ट्रॉन को ऐसे शो करते हैं, ई करते हैं, यहाँ पे जीरो करते हैं, माइनस वन कर देते हैं। अब electron option number C correct हो जाएगा, क्योंकि एक इलेक्ट्रॉन निकलेगा तब बराबर कर देगा, माइनस वन ना, एक घटा दे रहे हैं तो चौरानवे से एक घट जाएगा तो तिरानवे इधर हो जाएगा, तिरानवे इधर हो जाएगा, तिरानवे ही है क्योंकि एक इधर देख लीजिए घटा दे रहे हैं, प्लस यही बनेगा तो इलेक्ट्रॉन ही बनेगा। और ये आपको सिंबल देख लीजिए, प्रोटॉन किसको कहते हैं, पॉजिट्रॉन किसको कहते हैं, न्यूट्रॉन किसको कहते हैं। तो प्रोटॉन अगर मान लो किसी प्रोटॉन आपको बनाना है तो प्रोटॉन का सिंबल ऐसे होता है, पी बनाएंगे, एक ऊपर रखेंगे, एक नीचे रखेंगे, ये प्रोटॉन हो गया। अब पॉजिट्रॉन, पॉजिट्रॉन, पॉजिट्रॉन क्या होता है, पॉजिट्रॉन एकदम सेम इलेक्ट्रॉन की तरह होता है, ऐसे देख लीजिए, ऐसे बना लीजिए, फिर यहाँ पे जीरो लगा दीजिए, यहाँ पे वन लगा दीजिए, बट इलेक्ट्रॉन में निगेटिव लगता है तो ये पॉजिटिव होता है, प्लस वन होता है, ये पॉजिट्रॉन हो गया। अब न्यूट्रॉन आपका होना चाहिए, न्यूट्रॉन क्या है, तो न्यूट्रॉन ये देख लीजिए, न्यूट्रॉन का सिंबल जो होता है एन कर दीजिए और यहाँ पे जीरो कर दीजिए एटॉमिक नंबर में, एटॉमिक वेट में एक बढ़ा दीजिए, तो ये क्या होता है, ये न्यूट्रॉन होता है। अब आप सिंबल ये लिख लीजिए एन जीरो वन, ये न्यूट्रॉन हो गया, ये प्रोटॉन हो गया, ये पॉजिट्रॉन, पॉजिट्रॉन हो गया, और इलेक्ट्रॉन तो आपको बताए ही हैं, माइनस वन करिए, इलेक्ट्रॉन लगाइए, फिर ये जीरो करिए, ये इलेक्ट्रॉन हो गया। सबका सिंबल है। इसमें देखिए, इसमें एक घट रहा है एटॉमिक नंबर में, इसमें क्या हो रहा है, एटॉमिक मास में एक की बढ़ोतरी हो रही है, और इसमें, इसमें देख लीजिए पॉजिट्रॉन में एटॉमिक नंबर में एक इंक्रीज हो रहा है। तो अब तो आप ये क्वेश्चन सॉल्व कर ले जाएंगे, अब आप लोग को क्वेश्चन एक गलत नहीं होना चाहिए। अब इसमें देख लीजिए 93 यहाँ है तो यहाँ भी 93 होना चाहिए, तो एक, अ, घटा दीजिए। जब घटाएंगे तो एक इलेक्ट्रॉन यहाँ लगा दीजिए, यहाँ तो कोई चेंज नहीं हो रहा मास में, क्योंकि 293 यहाँ, 239 यहाँ है, 239 यहाँ है, बट यहाँ पे जो मास नंबर में एक चेंज हो गया तो एक घटा दीजिए, अब यहाँ लगा दीजिए। अब ये किसका सिंबल है, सिंबल पता होना चाहिए ना, अब ये इलेक्ट्रॉन का सिंबल है तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। आप लोग को ये गलत नहीं होना चाहिए question. Student question number 35, ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ये भी एक बार क्वेश्चन पूछा गया था। तो ये कह रहा है दी कंपोजिशन ऑफ ट्राइटियम, ये ट्राइटियम है। अब कह रहा है कि ट्राइटियम में क्या-क्या होता है, तो ट्राइटियम क्या होता है, ये रेडियो एक्टिव हाइड्रोजन होता है। तो रेडियो एक्टिव हाइड्रोजन में इसमें एक बार ये भी पूछा था कि रेडियो एक्टिव हाइड्रोजन जो ट्राइटियम होती है इसकी टी मतलब टी हाफ कितना होता है। एक बार ये भी क्वेश्चन पूछा गया था कि टी हाफ कितना होता है, तो टी हाफ इसका 12.33 ईयर होता है। एक बार ये भी क्वेश्चन पूछा गया था, आप लोग नोट डाउन कर लीजिए। चलिए इस क्वेश्चन को देखते हैं, कंपोजिशन ऑफ ट्राइटियम, ट्राइटियम में क्या-क्या होता है। तो ट्राइटियम आप प्रोटॉन, ये आप इलेक्ट्रॉन भी निकालना जाते हैं, जानते हैं, प्रोटॉन भी और न्यूट्रॉन भी। अब आप आसानी से निकाल लीजिए ना, तो इलेक्ट्रॉन देख लीजिए, जितना एटॉमिक नंबर होता है उतना इलेक्ट्रॉन ही होता है। इलेक्ट्रॉन वेरिएबल भी होता है, डिपेंड होता है चार्ज कितना है उस पर। तो इलेक्ट्रॉन एक है, अब आप प्रोटॉन कितना है तो एटॉमिक नंबर जितना होता है वही प्रोटॉन होता है। तो एक इलेक्ट्रॉन एक प्रोटॉन हो गया। अब न्यूट्रॉन निकाल लीजिए, न्यूट्रॉन एटॉमिक वेट से एटॉमिक नंबर को घटा दीजिए, तो न्यूट्रॉन इक्वल टू होता है एटॉमिक वेट इसमें 3 दिया गया, माइनस एटॉमिक नंबर से कर दीजिए तो न्यूट्रॉन कितना आएगा, 2 आ जाएगा। तो ये देख लीजिए ऑप्शन नंबर सी देख लीजिए कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, 35 का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा। एक बार ये भी क्वेश्चन पूछा गया था कि ड्यूटेरियम टोटल लिख लीजिए, यहाँ ट्राइटियम दिया गया है, अब आप एक बार किसका लिख लीजिए, प्रोटियम का लिख लीजिए। ये प्रोटियम का सिंबल है और ये, ये किसका सिंबल है, ये ड्यूटेरियम का सिंबल है। यहाँ से काट के हटा सकते हैं, यहाँ कर सकते हैं। ये प्रोटियम है, ये ड्यूटेरियम है और ट्रेटी-, ट्राइटियम दिया दे रहा है। तो पूछ एक बार ये भी पूछा था कि प्रोटियम जो होता है ये इसमें क्या क्या होता है, तो ओनली इसमें एक प्रोटॉन होता है। अब ये देख लीजिए ओनली एक प्रोटॉन होता है। और अगर आएंगे किसमें, ड्यूट्रॉन में आएंगे तो इसमें एक न्यूट्रॉन होता है और प्लस एक न्यूट्रॉन, एक, एक न्यूट्रॉन और एक प्रोटॉन होता है। तो ये आप लोग नोट डाउन कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 37, ये भी एक बार क्वेश्चन पूछा गया था कि in term of energy one M U is equal to, तो वन एम यू एक यूनिट होती है, इसके किसके बराबर होती है, तो nine nine three one point one, नौ सौ इकतीस point one milli electron volt. तो ये देख लीजिए ऑप्शन नंबर कौन सा, बी ऑप्शन नंबर करेक्ट हो जाएगा। One M U equal to होती है nine three one point one milli electron volt. तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा इस क्वेश्चन का। नेक्स्ट क्वेश्चन, इसमें 38 क्वेश्चन भी देख लेते हैं, ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। पोजिट्रॉन इज, पोजिट्रॉन क्या होता है, तो पोजिट्रॉन जो होती है ऐसे देख लीजिए, पोजिट्रॉन का सिंबल अभी मैंने बताया था पहले या सेकंड वाले क्वेश्चन में, ये देख लीजिए पोजिट्रॉन पहले ऐसे बना लीजिए आप, फिर ये देख लीजिए और यहाँ पे वन कर दीजिए। तो ये देख लीजिए ये क्या है, अगर यहाँ पे हम इलेक्ट्रॉन लगाते हैं, ऐसे माइनस लगा देते हैं तो ये इलेक्ट्रॉन हो जाता है, पॉजिटिव लगा देते हैं तो प्रोटॉन हो, पोजिट्रॉन हो जाता है। तो पोजिट्रॉन का सिंबल यही होता है। तो electron with positive charge, electron है इस पर पॉजिटिव चार्ज लगा दीजिए, तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर, अब ये क्वेश्चन 45 देख लीजिए, पोजिट्रॉन का आप सिंबल भी देख सकते हैं। तो 45 का ऑप्शन नंबर कौन सा सही हो जाएगा, ये क्वेश्चन अब आप ही लोग को सही करना और देख लीजिए पोजिट्रॉन ऑप्शन नंबर बी आप लोग करेक्ट कर चुके होंगे। तो ये देख लीजिए ये पोजिट्रॉन है और ये सिंबल किसका है, ये इलेक्ट्रॉन का हो गया। ये क्या है, ये प्रोटॉन का सिंबल है। प्रोटॉन का सिंबल ये भी हो सकता है, ये प्रोटियम है, ड्यूटेरियम नहीं है, प्रोटियम है। और ये क्या है, ये जीरो एन वन बना है, ये किसका सिंबल है, अब आप बताइए ये किसका सिंबल है, zero N one. Zero N one क्या होता है, जीरो एन वन जो होता है ये भी आप लोग नोट डाउन कर लीजिए। जीरो एन वन जो होता है ये न्यू न्यूट्रॉन, ये न्यूट्रॉन ही होता है। तो ये देख लीजिए आप, अभी हम बताए भी थे कि ये क्या होता है, तो जीरो एन जो होता है एन वन न्यूट्रॉन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर, ये भी क्वेश्चन कर लेते हैं, 47 number question, positron is discovered by, discovered by, तो पोजिट्रॉन को किसने खोजा था, डिस्कवर्ड किया था, तो 47 का ऑप्शन नंबर बी देख लीजिए, एंडरसन ने पोजिट्रॉन को डिस्कवर्ड किया था। तो आप लोग ये क्वेश्चन भी आप लोग को एकदम रट लेने हैं। क्वेश्चन नंबर 52 देख लीजिए स्टूडेंट। अब ये क्वेश्चन आप लोग को तो सही करना ही चाहिए क्योंकि इतना अच्छा बता दिए हैं, तो आप लोग अगर ध्यान से देखे होंगे, अगर आप लोग क्वेश्चन नहीं सॉल्व कर पा रहे हैं ये क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 52, तो एक बार और वीडियो, यही वीडियो अभी यहीं से आप एक बार और देख के आइए, फिर ये क्वेश्चन देखिए आप सॉल्व कर लेंगे। तो चलिए ये क्वेश्चन हम सॉल्व करके आपको दिखा भी देते हैं। इन इक्वेशन दिया रहा है, सोडियम दे रहा है, सोडियम का एटॉमिक नंबर 11 दे रहा है और इसका एटॉमिक भार जो है अणुभार जो 23 एटॉमिक वेट 23 दे रहा है। और यहाँ पे क्या है, यहाँ पे प्रोटियम लगा रहा है, एक प्रोटियम लगा दिया तो यहाँ मैग्नीशियम लिख दिया, मैग्नीशियम पे 12, तो देख लीजिए 11 यहाँ पे दिया था, एक ये जोड़ के 12 लिख दिया, तो अब तो हमें सही है, एटॉमिक नंबर में कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ 23 है, यहाँ एक कर दिया 24 कर दिया, बट यहाँ 23 ही किया। अब आप यहाँ ऐसे चीज़ लगाइए कि एटॉमिक नंबर में उसके कोई डिफरेंस ना हो, बट एटॉमिक वेट में उसका एक पॉजिटिव हो जाए। तो आप ऐसे इसको इलेक्ट्रॉन के माध्यम से क्या लगाएंगे, इलेक्ट्रॉन के माध्यम से तो आप ये लगा ही नहीं सकते, ये ना ये लगा सकते हैं, ना फिर उसके बाद आप पॉजिटिव लगा सकते हैं, क्योंकि एटॉमिक नंबर में आपको कुछ करना ही नहीं है, एटॉमिक नंबर में कोई चेंज नहीं करना है, तो ये आप लगा सकते हैं। देख लीजिए आप ये तो लगा सकते हैं ना, पॉजिटिव यक्स ही बताना है हम लोग को, यक्स क्वेश्चन में बताना, तो ये तो हम लगा ही सकते हैं ना, ये जीरो इधर कर दीजिए और एक इधर बढ़ा दीजिए, ये तो हम लगा सकते हैं। ये किसका सिंबल था, ये सिंबल था न्यूट्रॉन का, तो ऑप्शन नंबर कौन सा, फर्स्ट ऑप्शन नंबर करेक्ट हो जाएगा 52 का। आप न्यूट्रॉन, यहाँ न्यूट्रॉन, एक न्यूट्रॉन रिलीज करेगा, ये इक्वेशन जो दिया गया है ये, ये क्या रिलीज करता है, एक न्यूट्रॉन रिलीज करता है। तो ऑप्शन नंबर कौन सा, हम लोग को इसमें क्वेश्चन में क्या करना रहता है, क्वेश्चन को इक्विवेलेंट करना रहता है, बराबर करना रहता है। तो यहाँ तो एटॉमिक वेट 24 था ना, तेईस एक चौबीस, यहाँ तेईस ही दिया था, बट एक ये देख लीजिए हम बैलेंस कर दिए और एटॉमिक नंबर में कोई डिफरेंस नहीं था तो यहाँ जीरो कर दिए। अब ये question option number first correct हो जाएगा। आप लोग को क्वेश्चन गलत भी नहीं करना है अगर एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन आते हैं, और ऐसे क्वेश्चन पक्का है, क्वेश्चन आने ही हैं। चलिए एक क्वेश्चन आप लोग को और एक, एक एक्सरसाइज क्वेश्चन करा देते हैं, क्योंकि ये क्वेश्चन क्यों करा रहे हैं कि आप लोग को ये क्वेश्चन अगर आए तो गलत नहीं करना है, ये आप लोग को एकदम मतलब ये समझ लीजिए गलत नहीं होना चाहिए। चलिए 54 को 54 क्वेश्चन नंबर को देख लेते हैं। Which of the following particle is emitted in the reaction, ये कह रहा है ये जो रिएक्शन है इसमें एक क्या एक रिलीज हो रही, कौन सा पार्टिकल एक इमिट हो रहा है, रिलीज हो रहा है। तो ये देख लीजिए एल्युमिनियम दे रहा है और हीलियम दे रहा है। तो हीलियम का वेट जो होता है 4 होता है, एटॉमिक नंबर 2 होता है, एल्युमिनियम का एटॉमिक नंबर 13 होता है, एटॉमिक वेट 27 होता है। तो अभी यहाँ आप ऐसे ये क्वेश्चन सॉल्व करना चाहिए, यहाँ 13 कर लीजिए, यहाँ दो, तेरह दो पंद्रह और यहाँ पे 14, अब एक की कमी हो रही है तो एक अभी इधर हम बढ़ाएंगे, और सत्ताईस चार इकतीस, यहाँ पे 31 हो रहा है, यहाँ पे 30 दे रहा है, तो यहाँ पे अभी हमें ऐसे करना है, एक पॉजिटिव इधर लगाना है, एक पॉजिटिव इधर लगाना है और बीच में कुछ भी लगा दीजिए। तो बीच में हम लोग क्या लगाएंगे देख लीजिए, इसमें किसमें ऑप्शन अब मैच कर रहा है, तो ये देख लीजिए ऑप्शन नंबर मैच कर रहा है, ये क्या हो गया, ये प्रोटियम, ऑप्शन नंबर कौन सा सही हो जाएगा, सी ऑप्शन नंबर करेक्ट हो जाएगा इस क्वेश्चन का। अब आप लोग देख सकते हैं, तो ऑप्शन सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, प्रोटियम। ये न्यूट्रॉन का सिंबल है, ये किसका, ये किसका सिंबल है, आप लोग ये सिंबल देख लीजिए, ये इलेक्ट्रॉन का सिंबल है और ये ड्यूटेरियम का सिंबल है। आप लोग को एकदम सिंबल पता होने चाहिए। ये भी क्वेश्चन चलिए देख लेते हैं, 55 नंबर भी क्वेश्चन, आप लोग ये क्वेश्चन तो एकदम सिंपल है, ये क्वेश्चन सही कर देंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं।
क्वेश्चन नंबर हम लोग 68 भी क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं। ये मेसान वाज डिस्कवर्ड बाई, तो मेसान क्या था? मेसान तीन तरीके से होता है, पॉजिटिव मेसान होता है, निगेटिव मेसान होता है और न्यूट्रल मेसान होता है। तो ये देख लीजिए ऐसे पाज, पाई पॉजिटिव मेसान इसी को कहते हैं, M E S O N meson positive होता है, और यहीं पे निगेटिव लिख दीजिए और यहीं पे न्यूट्रल लिख लीजिए। तो मेसान डिस्कवर्ड, मेसान किसने डिस्कवर्ड किया था? तो इकावा एक साइंटिस्ट थे, इन्हीं ने किया था। इकावा एक क्या कर रहे थे, ये इकावा जो था न्यूक्लियर फोर्स एक्सप्लेन कर रहे थे। तो एज्यूमिंग इनको एक थर्ड फंडामेंटल पार्टिकल मिल गया था, यही पाई मेसान था, ये न्यूक्लियर फोर्स पर वर्क कर रहे थे। तो ऑप्शन नंबर कौन सा इस क्वेश्चन का, meson was discovered by Yukawa, option number first correct हो जाएगा। स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर 11 देख लेते हैं, ये भी बार बार क्वेश्चन पूछा जाता है। पूछता है क्वेश्चन एक अल्फा पार्टिकल आइडेंटिकल विथ, एक अल्फा पार्टिकल किसके समान होती है? तो helium nucleus, option number first correct हो जाएगा। इसका अगर हम एक्सप्लेन करना चाहें तो देख लीजिए, इसका एक्सप्लेन भी कर दे रहे हैं, आप लोग को एकदम क्लियर हो जाएगा। अल्फा पार्टिकल एक हम लोग निकाल के देखते हैं, अल्फा पार्टिकल एक मान लीजिए एक यक्स कर लीजिए, यहाँ पे यक्स ज़्यादा समझ में आएगा, यक्स कर लीजिए। यहाँ पे एटॉमिक मास को हम ए से शो करते हैं और एटॉमिक जो इसका एटॉमिक नंबर होता है इसको जेड से शो करते हैं, ये जेड है, ये जेड हो गया। अब इसको हम जब इसमें में से मान लीजिए हम एक अल्फ़ा पार्टिकल एक निकाल दिए, एक अल्फ़ा पार्टिकल निकालने से मान लीजिए इसको हम एक अल्फ़ा पार्टिकल निकाल दिए, तो अब ये जो यक्स से क्या बन रहा है, यक्स से मान लीजिए हमको वाई बन, वाई बन रहा है, यक्स से वाई मिलेगा तो ये क्या मिलेगा, एक अल्फ़ा पार्टिकल अगर निकाल देते हैं तो जो प्रोडक्ट मिलता है उसमें उसके मास में यहाँ मान लीजिए ए, ए में कितनी कमी हो जाती है, ए माइनस फोर में कमी हो जाती है, और एटॉमिक नंबर जेड में कितना कमी आ जाएगी, जेड में दो घट जाएगा, तो इसके एटॉमिक मास में चार घट जाएगा और एटॉमिक नंबर में दो घट जाएगा। अब ये किसका सिंबल होता है, अब आप यहाँ ये भी लिख सकते थे कि हीलियम क्या होता है, हीलियम फोर होता है और इसका एटॉमिक नंबर टू होता है। ये देख लीजिए एटॉमिक, तो इसीलिए इसको कहते हैं हीलियम nucleus. तो ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट हो जाएगा, फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर हम लोग थर्टीन नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। ये भी क्वेश्चन पूछा गया है कि radioactivity was discovered by, radioactivity जो होता है वो किस साइंटिस्ट ने डिस्कवर किया था, तो फर्स्ट ऑप्शन हेनरी बेकरल दे रहा है, बी ऑप्शन रदरफोर्ड और सी ऑप्शन जे जे थॉम्सन और डी ऑप्शन मैडम क्यूरी। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट करेक्ट हो जाएगा, हेनरी बेकरल ने radioactivity का डिस्कवर्ड किया था, मतलब खोजा था, तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट ही करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन भी देख लीजिए, सेवनटीन नंबर भी क्वेश्चन पूछा ही गया। सेवनटीन नंबर क्वेश्चन देख लीजिए, कह रहा है अल्फा रेज है। अल्फा रेज क्या होती हैं? पॉजिटिव होती हैं, निगेटिव होती हैं, या कोई चार्ज नहीं होता, या स, स, कुछ समय पॉजिटिव होती हैं और कुछ समय निगेटिव हो जाती हैं। तो ऐसा नहीं होता है। अल्फा पॉजिटिव, वो जो आप वीडियो देख लेंगे थ्योरी वाली, तो उसमें मैंने ये क्वेश्चन क्लियर कराया भी है, क्लियर हो गया होगा। वहाँ अगर कोई स्टूडेंट वो वीडियो देख के क्वेश्चन कर रहा होगा ना, तो ये तो गलत कर ही नहीं सकता। चलिए इसमें भी हम ट्रिक बता देते हैं। अल्फा देख लीजिए, जैसे आप कहते हैं अल्फा, अल्फा पॉजिटिव कर दीजिए तो ये पॉजिटिव हो गया। अगर बीटा, ये बीटा का सिंबल होता है, बीटा को बीना आप बोलिए, बीना, बीना मतलब निगेटिव, ये निगेटिव हो गया। और एक होता है गामा होती है, गामा में कोई चार्ज नहीं होता है, मतलब नो चार्ज होता है गामा में, तो ये हो गया। तो यहाँ पूछ रहा है अल्फा रेज क्या होती हैं, तो पॉजिटिव होती हैं, तभी तो ये निगेटिव प्लेट की तरफ मुड़ जाती हैं अल्फा। और निगेटिव और बीटा किसकी तरफ मुड़ता है, पॉजिटिव प्लेट की तरफ। क्योंकि क्यों मुड़ते हैं निगेटिव पॉजिटिव की तरफ, क्योंकि पॉजिटिव और निगेटिव का अट्रैक्शन होता है, रिपल्सन नहीं होता। अगर पॉजिटिव पॉजिटिव मुड़ेंगे साथ में तो ये रिपल्सन शो करते हैं। रिपल्सन मतलब कहेंगे हमारे पास नहीं आना, दूर चले जाओ। और पॉजिटिव निगेटिव कहेंगे मेरे पास आओ, मतलब दोनों का अट्रैक्शन होता है, इसलिए पॉजिटिव निगेटिव की तरफ मुड़ता है और निगेटिव पॉजिटिव की तरफ। तो ये कॉन्सेप्ट आपको क्लियर हो गया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर 24 जो देख लीजिए, इसका उस जब हम क्या कराए थे आप लोग को, जब हम कराए थे थ्योरी तो उसमें बताए थे पेनिट्रेटिंग पावर अल्फा का बताए थे, फिर बीटा का बताए थे और गामा का, तीनों बताए थे आर्डर क्या होता है। तो इसमें कह रहा लीस्ट मतलब सबसे कम पेनिट्रेटिंग पावर किसका होता है, तो पेनिट्रेटिंग पावर सबसे अधिक गामा का होता है, फिर उसके बाद बीटा का होता है और सबसे कम किसका होता है, अब आप समझ गए होंगे ये इंक्रीजिंग आर्डर में है, तो सबसे कम अल्फा का होता है। तो ऑप्शन नंबर बी आप करेक्ट करेंगे। सबसे अधिक पेनिट्रेटिंग पावर ये होता है गामा का, गामा रेज जो होती हैं। और इसी का जस्ट अगर आप अपोजिट कर देंगे, ऐसे कर देंगे तो बी अल्फा की ये क्या हो जाती है, आयोनाइजेशन पावर। अगर पूछा गया पूछा जाएगा कि आयोनाइजिंग पावर सबसे अधिक किसकी होती है, तो वो अल्फा की होती है, फिर बीटा, फिर गामा। तो इसमें तो पूछ रहा है पेनिट्रेटिंग पावर, तो पेनिट्रेटिंग पावर सबसे कम अल्फा रेज की होती है, तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट करिए। इसमें इसी में देख लीजिए 25 क्वेश्चन कैसा दिया रहा, वन गामा रेज क्या होती है, तो गामा रेज कोई चार्ज नहीं होता ना, पॉजिटिव निगेटिव नो चार्ज, तो ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का करेक्ट करेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर नाइन देख लीजिए, नाइन नंबर क्वेश्चन ये भी अगर थ्योरी आप लोग जो क्वेश्चन इसके इसके पहले मैं थ्योरी वाली अगर वीडियो आप लोग नहीं देखें तो प्लीज़ पहले आप लोग वो थ्योरी वाली वीडियो प्लीज़ ज़रूर देख लीजिए, क्योंकि इसी के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका हम लिंक प्रोवाइड कर देंगे। हमें पता है कि हाँ मान लीजिए किसी को यही वीडियो डायरेक्ट दिखा तो आप पहले वो देख लेंगे, तो अभी आप लोग को कोई मतलब ये होता नहीं है कि अगर क्वेश्चन निकलते हैं थोड़ा खुशी होती है, हाँ लगता है कि मुझसे क्वेश्चन हो रहे हैं, कॉन्फिडेंस डेवलप होता है, तो आगे क्वेश्चन करने में मज़ा भी आता है। तो चलिए स्टूडेंट, आप लोग से प्लीज़ एक रिक्वेस्ट है, आप लोग चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें। अगर पहली बार आप वॉच कर रहे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, और अगर कंटिन्यू मेरे ही चैनल पे आप कर रहे हैं तो आप लोग प्लीज़ अपने अपने मतलब फ्रेंड्स में, व्हाट्सएप ग्रुप में ज़रूर इस चैनल को शेयर करें, क्योंकि सब्सक्राइब अगर बढ़ेंगे तेज़ी से तभी मज़ा आएगा। क्योंकि इतना मैं करा दे रहा हूँ कि आप लोग का सिलेक्शन भी आसानी से हो जाएगा। आप लोग अगर अच्छे से पढ़े होंगे कॉन्सेप्ट से तो इतना क्वेश्चन प्रैक्टिस करा दे रहा हूँ कि आप लोग का आसानी से हो जाएगा। लगभग 300 वीडियो के प्लस हम मेरे चैनल पे ऑब्जेक्टिव फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी की हो गई है तीनों मिला के। तो आप प्लेलिस्ट भी क्रिएट है, आप लोग पूरा सभी वीडियो देखा करिए, डेली चार पाँच से वीडियो देखिए, जितना भी आप हो सके वीडियो देख लीजिए, तब आप एग्जाम देने जाइए। तो देखेंगे कि अगर आप लोग एग्जाम देने के बाद ये फील करेंगे कि हाँ, अगर आप सही जो क्वेश्चन मेरे चैनल पे कराए गए हैं वो क्वेश्चन अगर आप गलत नहीं करते हैं तो सेवर गारंटी है आपका सिलेक्शन हो जाएगा। तो चलिए, लेकिन इस क्वेश्चन को देखते हैं, आप वो थ्योरी वाली वीडियो देख के तभी ये क्वेश्चन करिएगा, नहीं तो फिर वही है, अगर आपको आता होगा तो बेस्ट है, नहीं आता तो आप प्लीज़ देख ली, देख ली, देख लीजिएगा। चलिए नाइन नंबर क्वेश्चन देखते हैं। कह रहा है कि ये एक दो दे रहा है, यहाँ से ये कह रहा है गिब्स ये बन रहा है after emission of some alpha and beta particle. हम लोग को अल्फा और बीटा पार्टिकल निकालना है। The number of alpha and beta particle are respectively, तो अल्फा और बीटा पार्टिकल हम लोग को इमिट कर रहा है और अल्फा बीटा पार्टिकल को निकालना है। तो चलिए हम लोग इसमें फार्मूला लिख देते हैं। तो आप अगर आपको अल्फा पार्टिकल निकालना है तो ये फार्मूला होता है अल्फा निकालने के लिए चेंज इन एटॉमिक मास, ऐसे लिख लीजिए C H A N G E change in atomic mass. अब एटॉमिक मास क्या होता है आप लोग जानते ही होंगे, एक एटॉमिक नंबर होता है, एटॉमिक मास होता है, और इसको डिवाइड कर दीजिए, भाग दे दीजिए चार से। अब चेंज इन एटॉमिक मास यहाँ देख लीजिए, यहाँ 231 में घटा दीजिए, 207 घटाएंगे तो कितना आ जाएगा, 24 आएगा। अब 24 यहाँ लिख दीजिए ऊपर, चेंज, ये चेंज जितना हुआ 231 से 207 गया ना, तो 231 में 207 घटाएंगे तो 24 बचे, बचेगा। अब 4 से आप डिवाइड करेंगे तो छः चौक चौबीस आ जाएगा। अब ये आपका छः अल्फा आ गया। अब देख लीजिएगा छः अल्फ़ा किसमें किसमें है, छः अल्फ़ा इसी एक ही ऑप्शन में है, तो बी आपका करेक्ट हो जाएगा ऐसे। तो लेकिन हम लोग को कॉन्सेप्ट सीख रहे हैं तो बीटा चल लीजिए, बीटा हम लोग निकाल लेते हैं। तो बीटा का फार्मूला ये होता है निकालने के लिए टू इंटू टू मल्टीप्लाई कर दीजिए जितना आप अल्फ़ा निकाले हैं, और इससे में जितना आप ये डिवाइड वाइड मतलब मल्टीप्लाई करने के बाद आप घटा दीजिए change in atomic number, change in change in atomic number, A T O M I C atomic number, N U M B E R. Change in atomic number क्या होता है, एक एटॉमिक मास होता है, एटॉमिक नंबर। यहाँ देख लीजिए एटॉमिक नंबर देख लीजिए, नवासी में से बयासी जा रहा है, नवासी, तो नवासी में से बयासी घटाएंगे तो कितना आएगा। अब आप लोग देख लीजिए बयासी अगर नवासी में से बयासी घटा दे रहे हैं तो आएगा कितना, सात आ जाएगा।
तो अब यहाँ टू कर दीजिए, यहाँ मल्टीप्लाई कर दीजिए, एन एन अल्फ़ा कितना आया था, छः आया था, तो छः दूनी बारह, और इसमें में से कितना घटाएंगे हम, सात घटा देंगे। तो सात अगर घटा, ये माइनस है, इसको इक्वल टू नहीं है, माइनस सात घटाएंगे तो बारह में से सात घटाएंगे तो कितना आ जाएगा, पाँच आ जाएगा, सात पाँच बारह होता है, तो पाँच आपका अल्फ़ा निकल जाएगा। तो अब ये देख लीजिए एकदम राइट बी ऑप्शन करेक्ट हो गया। तो एकदम सिंपल क्वेश्चन था, कुछ करना ही नहीं था। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन को हम लोग देखते हैं। क्वेश्चन नंबर हम लोग देखेंगे नाइन नंबर क्वेश्चन के बाद हम लोग टेन नंबर क्वेश्चन भी देख ही लेते हैं, क्योंकि ये काफ़ी बार एग्जाम में पूछा गया है। The number of alpha and beta particle emitted in the nuclear reaction. तो अब हम लोग को इस क्वेश्चन में अल्फ़ा और बीटा निकालना है। अब ये क्वेश्चन आप स्वयं सॉल्व कर लीजिए, तो आप ये क्वेश्चन नोट डाउन कर लीजिए और वीडियो को पुश कर दीजिए। पुश करने के बाद ये क्वेश्चन आप सॉल्व कर लीजिए, फिर वीडियो देखिए, मज़ा आ जाएगा। तो चलिए अल्फ़ा को पहले हम लोग निकाल लेते हैं। तो अल्फ़ा कैसे निकालेंगे, alpha change in atomic, atomic mass में जितना चेंज होगा और डिवाइड करना है उसको फोर से आप डिवाइड कर देंगे, जितना आएगा ये देख लीजिए, निकाल ही दे रहे हैं, लिख दे रहे हैं, नहीं आप कहेंगे कि सॉल्व नहीं हुआ है question. N alpha is equal to change in atomic mass. अब कितना 228 में से 212 आप घटा दीजिए तो 12, अगर 228 में से 12 आप घटाएंगे तो 12 इधर ले, ले लीजिए, बचा 6 और 10 घटा दीजिए तो 28 में से 12 आप घटा दीजिए, ये ले, ये ले लीजिए, लिख के हम घटा ही दे रहे हैं, दो वन टू, यहाँ छः हो गया, यहाँ वन हो गया, सोलह आ गया, सोलह में से चार भाग दे देंगे आप, चेंज इन एटॉमिक मास में फोर से भाग कर देंगे तो कितना आ जाएगा, चार चौक सोलह। अब आपका चार अल्फ़ा आ गया, कितना आ गया, चार अल्फ़ा आ गया। अब बीटा निकालना है, अब हम लोग को बीटा निकालना है। बीटा निकालने के लिए हम लोग को चेंज इन क्या करना पड़ेगा, टू इंटू एन अल्फ़ा, जितना अल्फ़ा आएगा उससे मल्टीप्लाई करके और चेंज इन एटॉमिक नंबर से घटा देना है। चेंज इन एटॉमिक नंबर जितना एटॉमिक नंबर में चेंज हो, हुआ होगा उसको घटा देना है। तो यहाँ देख लीजिए नब्बे, नब्बे में से हम लोग ये जब एट्टी थ्री घटाएंगे, नब्बे में से एट्टी थ्री घटाना है, ये देख लीजिए एट्टी थ्री घटाएंगे तो इसमें में से दस में से तीन जाएगा, सात बच जाएगा, आठ में से आ, आ, न, आठ में से आठ जाएगा जीरो, तो यहाँ सात आ गया। अब आप यहाँ देख लीजिए, ये फार्मूला लिख लीजिए, two into N, N alpha कितना आया था, एन अल्फ़ा आपका शायद चार ही आया था, तो चार आप करेंगे, चार चौक सोलह आया था, तो यहाँ फिर माइनस कर दीजिए, माइनस सेवन, तो चार दूना आठ में से सात घटा देंगे तो एक ही बचेगा। अब आपका कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर फर्स्ट आपका राइट हो जाएगा, चार अल्फ़ा वन बीटा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर फर्स्ट करेक्ट हो जाएगा। स्टूडेंट आप लोग ये नोट डाउन करके और ये क्वेश्चन बार बार लगाइए, क्योंकि हो सकता है क्वेश्चन आ ही जाए अल्फ़ा बीटा पे।
चलिए स्टूडेंट हम लोग कुछ क्वेश्चन और कर लेते हैं, यहाँ से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर देख लेते हैं, हम लोग सेलेक्टेड क्वेश्चन कर रहे हैं, सिर्फ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आने के चांस हैं। तो चलिए क्वेश्चन नंबर हम लोग फोर को डिस्कस कर लेते हैं। कह रहा है which of the following is an isobaric pair. अब इसमें कह रहा है आइसोबारिक पेयर कौन होते हैं, तो आइसोबारिक आप लोग को, आप लोग को समझना है। ये देख लीजिए यक्स हो गया, ये जेड जो होता है एटॉमिक नंबर शो करता है, और ये जो होता है ए होता है एटॉमिक क्या शो करता है, यक्स ये शो करता है एटॉमिक मास शो करता है, ये अणुभार शो करता है, ये आ, ये अणुभार इसको क्या कहते हैं अणु नंबर, मतलब ये एटॉमिक नंबर शो करता है, एटॉमिक मास शो करता है। अब आप लोग को एकदम ये क्लियर होना चाहिए कि आइसोबार में क्या होता है। आइसोबार में सेम मास नंबर होता है, जो मास नंबर सेम होता है और डिफरेंट एटॉमिक नंबर, ये एटॉमिक नंबर जो होता है ये डिफरेंट होता है। तो जेड जो होती है चेंज होती है, बट एटॉमिक मास जो होता है ये, ये सेम होता है, कोई चेंज नहीं होता। तो यहाँ देख लीजिए, यहाँ सी का, यहाँ कार्बन पे थर्टीन है और नाइट्रोजन पे थर्टीन है, और कार्बन पे एटॉमिक नंबर जो चेंज हो रहा है इसमें चेंज होता है छः, यहाँ सात है। तो वैसे तो ये फोर ऑप्शन का फर्स्ट ऑप्शन ही करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि ये देख लीजिए इसमें भी, इसमें तो दोनों चेंज हो रहा है और इसमें भी दोनों चेंज हो रहा है, और यहाँ क्या हो रहा है, यहाँ में भी दोनों चेंज हो रहा है, तो दोनों नहीं चेंज होना है, एटॉमिक मास सेम रहना है और एटॉमिक सिर्फ एटॉमिक नंबर में डिफरेंट होता है, उसी को आइसोबारिक कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट करेक्ट हो जाएगा फोर्थ नंबर क्वेश्चन का। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं, नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन फाइव देख लेते हैं। फाइव काफ़ी बार क्वेश्चन में पूछा गया है। इसमें isotopes are atom having the same. अगर आइसोटोप पूछता है तो एक ट्रिक बताए थे, आइसोटोप से आप टोपी याद कर लीजिए। टोपी जब हम लोग लेने जाते हैं टोपी, तो देखते हैं कि कौन सी टोपी जो है वो ज़्यादा हल्की है, कौन भारी है। तो आइसोटोप को टोपी से याद कर लीजिए, और टोपी से भारी मात्रा है एटॉमिक वेट। एटॉमिक वेट में क्या होगा, एटॉमिक जो उसका मास होगा, एटॉमिक मास जो होता है उसका डिफरेंट होना चाहिए। डिफरेंट होता है, अलग अलग टोपी होती है, अलग अलग भार की होती है, तो भार क्या डिफरेंट होगा। ये एक ट्रिक है सिर्फ याद करने की। आइसोटोप का क्या atomic mass having the same, क्या इसका सेम होता है, तो इसका डिफरेंट तो एटॉमिक मास होता है और एटॉमिक नंबर जो होता है इसका सेम होता है। एटॉमिक मास डिफरेंट हो जाता है, एटॉमिक नंबर जो होता है यही सेम होता है। तो फाइव नंबर क्वेश्चन का कौन, कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। न्यूट्रॉन से कोई लेना देना नहीं है, मास नंबर तो डिफरेंट होता है, एटॉमिक मास डिफरेंट होता है, तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। एटॉमिक नंबर जो होता है इसका सेम होता है, कोई चेंज नहीं होता है। Next number question, question number eight देख लेते हैं। ये भी एकदम सिंपल क्वेश्चन है। Element having different nuclear charge but the, but the same mass number. अब मास नंबर किसका सेम होता है, आइसोटोप का तो मास नंबर सेम नहीं होता, आइसोबार का ही होता है, तो option number B direct correct करेंगे। इसमें डिफरेंट न्यूक्लियर चार्ज के ऊपर इस डिपेंड करता है क्या एटॉमिक नंबर इसका डिफरेंट होता है, तो ये मास से हम पकड़ लेंगे क्वेश्चन, तो ऑप्शन नंबर बी हम लोग डायरेक्ट इस क्वेश्चन को करेक्ट कर देंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं।
क्वेश्चन नंबर ये इंपॉर्टेंट है 21 का देख लीजिए, आइसोटोन्स आर एलिमेंट्स हैविंग, तो ये इसका भी ठीक बताए थे आइसोटोन, तो यहाँ एन से यहाँ देख लीजिए, एन यहाँ निकाल लीजिए तो न्यूट्रॉन लिख लीजिए, N E N E U T R O N, neutron क्या होता है इसमें, न्यूट्रॉन जो होता है न्यूट्रॉन सेम होता है। तो अब न्यूट्रॉन को आप लोग को निकालना भी आना चाहिए। न्यूट्रॉन कैसे निकालते हैं, न्यूट्रॉन जो होता है हम लोग उसमें एटॉमिक नंबर ए माइनस जेड कर दे, ए माइनस जेड कर देंगे तो न्यूट्रॉन निकल जाता है। न्यूट्रॉन इक्वल टू होता है ए माइनस जेड। जेड क्या होता है, ए होता है एटॉमिक मास होता है और जेड होता है एटॉमिक नंबर होता है। तो इसमें घटा देते हैं तो न्यूट्रॉन आ जाता है और न्यूट्रॉन सेम होता है आइसोटोन का। अब देख लीजिए इसमें डिफरेंट न्यूट्रॉन कह रहा है, ये भी गलत हो जाएगा, डिफरेंट न्यूट्रॉन कह रहा है, ये भी गलत हो जाएगा, और same same atomic number, mass number and neutron, तो ये न्यूट्रॉन तो सेम होता है बट एटॉमिक नंबर और एटॉमिक मास सेम नहीं होगा। एटॉमिक दोनों सेम हो जाएगा तो फिर कैसे न्यूट्रॉन निकलेगा, जीरो हो जाएगा। तो डी ऑप्शन करेक्ट है, different atomic and mass number but same neutron, तो ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। अगर आप लोग को ये देख लीजिए, इसका एक ये एकदम सिंपल क्वेश्चन था, न्यूट्रॉन सेम होता है आइसोटोन में। Next question, question number student twenty third देख लीजिए, ये भी एकदम सिंपल क्वेश्चन है। आइसो, अगर आप दो चीज़ याद कर लीजिए, तीन याद कर लेंगे हो जाएगा। आइसोटोप एक याद कर लीजिए, उसी का जस्ट अपोजिट आइसोबार होता है, और एक आइसोटोन जो जिसमें क्या न्यूट्रॉन सेम होता है। तो इसमें देख लीजिए आइसोटोप को क्या, आइसोटोप, आइसोटोप में क्या डिफरेंट होता है, एटॉमिक मास डिफरेंट होता है। तो इसमें तो देख लीजिए एटॉमिक मास ये है चालीस चालीस दिया गया, तो ये तो सेम है, तो अब तो आपका आइसोटोप होगा नहीं, ये बी ऑप्शन तो होगा नहीं, और आइसोटोन भी नहीं होगा, क्योंकि अगर आइसोटोन में न्यूट्रॉन सेम आने चाहिए तो न्यूट्रॉन कैसे सेम आएगा, चालीस में से इक्कीस घटा दोगे तो उन्नीस आएगा, इसमें से चालीस में से बीस घटाओगे तो बीस हो जा हो जाएगा, तो ये भी ऑप्शन गलत हो जाएगा हो जाएगा क्योंकि न्यूट्रॉन जो है सेम नहीं है। और और अब ऑप्शन नंबर फर्स्ट देख लीजिए, यही ऑप्शन करेक्ट है। आइसोबार में, आइसोटोप में एटॉमिक वेट, एटॉमिक जो मास होता है वो डिफरेंट होता है, और आइसोबार में जो एटॉमिक नंबर होता है वो डिफरेंट होता है। तो आइसोबार में क्या डिफरेंट होता है, आइसोबार में मास नंबर सेम होता है बट एटॉमिक नंबर जो होता है वो डिफरेंट होता है। तो एटॉमिक नंबर एक में बीस है, एक में इक्कीस दिया गया है, इसीलिए ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। तो स्टूडेंट इतने क्वेश्चन हम लोग कर लिए हैं, आप लोग को अगर यहाँ से क्वेश्चन आता है तो गलत नहीं होना चाहिए। ये वीडियो लगभग थर्टी मिनट की वीडियो बन चुकी है। तो स्टूडेंट आप लोग प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों को ज़रूर शेयर करें और चैनल को तेज़ी से ग्रो करें। तो अब हम लोग वही टॉपिक कर रहे हैं जो इम्पोर्टेंट टॉपिक है, आप लोग को तेज़ी से करा दिए जा रहे हैं, आप लोग लास्ट तक वीडियो देखा करिए। तो चलिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। थैंक यू आप लोग को, थैंक यू, धन्यवाद और दिल से शुक्रिया।